इंडियन प्रीमियर लीग 2024 के अपने पहले मैच के दौरान निकोलस पूरन से लगातार दो छक्के खाने के बाद अर्जुन तेंदुलकर को डगआउट में भागते देखा गया। तेंदुलकर को इस सीजन में पहली बार प्लेइंग इलेवन में लाया गया था। वह स्टार गेंदबाज जसप्रीत बुमराह की जगह पर टीम में आए थे, जिन्हें टू जीरो वर्ल्ड कप 2024 से पहले एलएसजी के खिलाफ मैच के लिए आराम दिया गया। लखनऊ सुपर जायंट्स और मुंबई इंडियंस के बीच हुए आईपीएल 2024 के सड़सठवें मैच में अर्जुन ने गेंदबाजी तो की, लेकिन अपनी तीसरे ओवर में वह मैदान छोड़कर बाहर चले गए। डॉट चौबीस वर्षीय अर्जुन तेंदुलकर ने मैच में अपने शुरुआती दो ओवर शानदार किए। उन्होंने अपने पहले दो ओवरों में सिर्फ दस रन दिए। हालांकि इन ओवरों में उन्हें कोई सफलता नहीं मिली, लेकिन अपने तीसरा ओवर लेकर आए अर्जुन की शुरुआती दो गेंदों पर लखनऊ के बल्लेबाज निकोलस पूरन ने जबरदस्त हिट करते हुए दो छक्के जड़ दिए। इसके बाद अर्जुन तेंदुलकर मैदान से बाहर ही चले गए। डॉट पारी का पंद्रहवां ओवर लेकर आए अर्जुन तेंदुलकर को दो गेंदों बाद मैदान से बाहर जाना पड़ा। दरअसल उन्हें कुछ दिक्कत महसूस हुई और इसके बाद मैदान पर फिजियो आए। वह आगे गेंदबाजी करने की हालत में नहीं थे, इसलिए उन्हें मैदान से बाहर जाना पड़ा। बचे हुआ ओवर नमन धीर ने पूरा किया। उनकी चार गेंदों पर दो छक्के और एक चौके समेत सत्रह रन बने। इस पूरे ओवर में कुल उनतीस रन बने, जिसमें चार छक्के शामिल रहे। डॉट दो शून्य दो तीन में मुंबई इंडियंस के लिए डेब्यू करने वाले अर्जुन तेंदुलकर के आईपीएल करियर का यह पांचवां ही मुकाबला था। इस सीजन वह पहली बार गेंदबाजी करते नजर आए। पिछले सीजन में उन्होंने चार मैच खेले थे, जिसमें तीन विकेट चटकाने में सफल रहे। हालांकि आज हुए इस मैच ने अर्जुन ने दो दशमलव दो गेंदबाजी की और कोई।